आज लाल चंदन की बात करेंगे और लाल चंदन का बहुत सारे आयुर्वेद उपयोग में लाया जाता है, लेकिन लाल चंदन, श्वेत चंदन और चंदन के तेल की बहुत सारी मिलावट साधारण रूप से देखने को मिलती है। तो लाल चंदन Pterocarpus santalinus और यह है फैबेसी कुल का है। इसके लाल रंग के बीज होते हैं और कहीं-कहीं क्या करते हैं कि इसमें मिलावट कर देते हैं। एडिनेंथिरा पेवोनिका नाम का, पेवोनिना नाम का एक प्लांट होता है, ये भी फैबेसी का होता है। इसके भी लाल बीज होते हैं जिसको रत्ता भी कहते हैं या बड़ी घुमची भी कहते हैं। इसके बीज की मिलावट इसके लाल चंदन के बीज के साथ की जाती है। और इसका जो सेंटालिन नाम का जो नेचुरल कलरिंग पिगमेंट होता है यह इसके अंदर पाया जाता है। लेकिन एक पतंग और सीसलपिनेसी फैमिली का प्लांट हो, ट्री होता है, सीसलपिनिया पतंग उसको कहते हैं, वो भी इसके सब्स्टिट्यूट के रूप में कई फार्मेसी यूज़ करती हैं, क्योंकि लाल चंदन भारत में होता तो है लेकिन इतना cultivation नहीं हो पा रहा है जिससे कि सभी फार्मेसी की डिमांड को पूरा किया जा सके। यह शीतवीर्य और कफ पित्त शामक है और रक्त शोधक भी है। साथियों, इसके अंदर विभिन्न प्रकार के टर्पिनॉइड्स, सेविनिन, कैलोसेड्रिन, फ्लेवोनाइड, सेपोनिन इत्यादि पाए जाते हैं। अगर हम इसके गुणों की बात करें तो ये सौ से ज़्यादा आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन में, unani फॉर्मुलेशन में, homoeopathy में काफ़ी यूज़ किया जाता है। इसका propagation आप लेयरिंग के माध्यम से कर सकते हैं, सीड के माध्यम से भी इसका propagation किया जाता है, लेकिन एक वर्ष के बाद सीड की वायबिलिटी कम हो जाती है, जर्मिनेशन क्षमता कम हो जाती है। अगर आपको इसका उपयोग चेहरे की कांति बढ़ाने के लिए करना है तो आप प्रियंगु के फूल ले लें और उसमें वट के जो अंकुर हो वो मिला लीजिए और मसूर का पानी मिलाकर एक लेप तैयार कर लीजिए, अपने चेहरे पर लगाइए। धीरे धीरे देखेंगे कि एक सप्ताह के अंदर चेहरे की कांति बढ़ जाती है। कई बार क्या होता है कि प्रेगनेंसी के समय माताओं बहनों को ज्वर हो जाता है। ऐसी परिस्थिति में आप ज़्यादा antibiotic या एनाल्जेसिक का इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो हम क्या कर सकते हैं, हम मुनक्का का क्वाथ बना सकते हैं और इसमें लाल चंदन, सारिवा और लोध का चूर्ण मिलाकर दो से तीन बार दिन में दे सकते हैं। कम से कम छः घंटे का अंतराल ज़रूर रखें। पित्तज अंडवृद्धि पुरुषों में एक बहुत कॉमन समस्या है। पित्त विकृति के कारण अगर लंबे समय तक पित्त की प्रकृति बनी रहती है तो अंडवृद्धि हो जाती है, जिसको विरुद्धि भी कहते हैं। इसके निराकरण के लिए आप मुलेठी, कमल के फूल का चूर्ण, खस, इसको आप दूध में डाल के इसका लेप तैयार कर लें और उसको लगाने से दो सप्ताह के अंदर इसमें चमत्कारी तरीके से आराम हो जाता है। अगर रक्तार्श की समस्या है, अगर ब्लीडिंग पाइल्स हैं, तो आप इसको क्या कर सकते हैं, इसको जल में घिसकर इसका लेप बना लें और उसको अप्लाई करें और इसको दूध के साथ पीना भी चाहिए, रक्तार्श की समस्या दूर हो जाती है। साथ ही मैं बताना ये भूल गया कि इसकी बार्क और इसके बार्क के अंदर जो हार्टवुड होती है उसका इस्तेमाल किया जाता है, विशेष गुणकारी होती है। बाकी आजकल नई नई शोध के माध्यम से इसके पत्र और इसके रूट का भी इस्तेमाल किया जा रहा है, जो कि कई नई नई biomedicine बनाने में अपनी भूमिका निभाते हैं। अब हम बात करेंगे सेफ्टी की। ध्यान ये रखना है कि यह Pterocarpus santalinus है और जो विजयसार होता है, जो कि diabetes की महान औषधि है, वो Pterocarpus मार्सुपियम होता है। Diabetes को कंट्रोल करने का पोटेंशियल इस प्लांट के अंदर भी होता है। तो इसकी डायूरेटिक प्रॉपर्टी होती है, पेशाब जाते हैं और पेशाब जाने के माध्यम से जो सोडियम मिनरल्स है जो कि ब्लड प्रेशर को बढ़ाने का कार्य करते हैं, उसको ये body से पेशाब के माध्यम से निकाल देते हैं, जिससे ब्लड प्रेशर डाउन हो जाता है। तो अगर कोई व्यक्ति डायूरेटिक या हाइपरटेंशन के लिए दवाई ले रहे हैं तो इसका उपयोग रेशनली करें, कहीं ऐसा ना हो कि ब्लड प्रेशर ज़्यादा डाउन हो जाए। तो डायूरेटिक के पेशेंट जो डायूरेटिक का इस्तेमाल करते हैं वो इसका उपयोग सावधानी के साथ करें, ब्लड प्रेशर ज़्यादा डाउन हो सकता है, इसका ये विशेष ध्यान रखें। फिर मिलेंगे नए प्लांट के साथ। आप सभी का धन्यवाद। जानकारी आपको पसंद आए तो ज़रूर शेयर करें, अपने साथियों का कल्याण कीजिए। आप सभी का धन्यवाद। प्रणाम।